हेलो एवरीवान वेलकम टू प्रीनास कीचन चलिए आज मैं केरला की मलबार साइट की एक फिश करी की रेसिपी लेके आई हूँ जो की बहुत ही टेस्टी है चलिए रेसिपी की ओर बढ़ते हैं यहाँ पर मैंने फिश को क्लीन करके हल्दी नमक और लाल मिर्च का पाउडर डालके मैरनेट करके रखा है अब इसमें हम अद्रक का टुकड़ा चॉप करके और जो हरी मिर्चे इसे स्लाइस करके इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे यहाँ पर मैंने एक स्पून हल्दी का पाउडर डाला है और दो टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर लिया है और अब हम इसमें इमली का पानी डालेंगे इमली एक नीबू के बराबर का इमली मैंने भिगो के रख दिया था और अब इसे इमली को नीचोड़कर उसका पानी इसमें डाल देते हैं अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और फिर अच्छे से हलके हाथ से मिक्स करना है फिश को बिल्कुल हलके हाथ से मिक्स करना है अब हम इसमें थोड़ा सा पाने डाल कर गैस ओन कर लेते हैं लो मीडियम फ्लेम पर हमें कुप करना है अब मैं इसमें थोड़ा सा कड़ी पता और डाल रही हूँ बीच बीच में फिश करी को हिलाना है स्पून से नहीं हिलाना है नहीं तो इसके काटे सब अलग हो सकते हैं अब इसमें हम पाच्छे लसन की कलिया क्रश करके डाल देते हैं और लास्ट में गैस ओफ करके एक टेबल स्पून कोकनट ओयल डालना है और ये हमारा टेस्टी फिश करी रेडी है राइस और चपाती के साथ ये बहुत अच्छा कॉंबिनेशन है आप जरूर ट्राइ कीजेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई